तो कहानी शुरू होती है पार्क नाम के एक आदमी से, जो कि एक कस्बे में अपनी फैमिली के साथ में किराए के घर में रहता है। यहाँ पर उसकी वाइफ और उसके दो बच्चे होते हैं। पार्क वैसे तो कॉलेज में एक प्राइवेट लेक्चरर है, पर उसे प्रोफेसर बनना है क्योंकि उसके घर की हालत काफी खराब है। उसके बेटे को हार्ट की प्रॉब्लम है, जिसकी वजह से उसकी सर्जरी होनी है और सर्जरी का खर्चा भी काफी ज्यादा है और साथ में उसकी वाइफ उससे डिवोर्स चाहती है। यहाँ पर पार्क ने अपने एक फ्रेंड के थ्रू एक प्रोफेसर को काफी सारी ब्राइब में पैसे दिए थे कि वो उसे प्रोफेसर बना दे, पर अब उसे टीवी न्यूज पे पता चलता है कि वो प्रोफेसर पकड़ा गया है और उसके सारे पैसे भी डूब गए और ये पैसे उसकी वाइफ ने सेव किए थे अपने बच्चे के ऑपरेशन के लिए और अब उसके पास ऑपरेशन के लिए बिल्कुल भी पैसे नहीं है। आगे उसका अपने फ्रेंड के साथ में पैसों से रिलेटेड ही झगड़ा हो जाता है और इसके बाद जब वो कॉलेज से वापस आ रहा होता है कि तभी अचानक से पीछे से एक एसयूवी उसे टक्कर मारती है। जब वो उतर करके जा करके एसयूवी को देखता है तो देखता है कि दो लोग वहाँ पे मरे पड़े हैं और पूरी एसयूवी में खून फैला हुआ है और पीछे एक बैग में बहुत सारे पैसे हैं। पहले तो पार्क घबरा जाता है, लेकिन बाद में वो पैसे वाले बैग को अपनी कार में रख लेता है और तुरंत ही वहां से अपने गैरेज की तरफ को निकल जाता है। अपने गैरेज में जा करके वो पैसे वहां पर छिपा देता है। इसके बाद वो साइकिल से एसयूवी के पास में दोबारा से वापस आता है। वो उस एसयूवी को भी चला करके अपने घर में लेकर के जाता है और वहां पर उसे अच्छे से धो देता है। वो उसकी पूरी कार में से ब्लड के सारे निशान मिटा देता है। साथ में कार में जो कुछ भी होता है उस सबको वो एक पन्नी के अंदर बांध करके दबा देता है। यहाँ तक कि वो उन दोनों आदमियों की लाशें भी अपने ही बैकयार्ड में दबा देता है और अब वो कार को ले जाकर के एक रैंडम जगह पे खड़ा कर देता है और वहां से भाग आता है। अब इस कार को ढूंढते ढूंढते वहां पर जू नाम की एक कॉप आती है। ये कॉप यहाँ पर ड्रग माफिया के अगेंस्ट दो साल से सबूत इकट्ठे कर रही है और इस कार का भी वो काफी वक्त से पीछा कर रही थी और फाइनली उसे मिल गई, लेकिन अब उसे कार में कोई भी नहीं मिलता, जबकि उसे ऐसी खबर मिली थी कि इसी कार से डील होने के लिए जा रही है। असल में वो दोनों आदमी कहीं से ड्रग की डिलीवरी को देने के बाद पैसे लेकर के वापस आ रहे थे और उन दोनों में से एक आदमी जू का ही था, मतलब कि एक आदमी उसमें अंडर कवर एजेंट था जो कि ड्रग माफिया के अंदर काम कर रहा था। लेकिन अब तो दोनों ही आदमियों की डेथ हो गई है, लेकिन जू को ये बात पता नहीं है। दूसरी तरफ हम क्वांग को देखते हैं जो यहाँ पर एक बॉस के अंदर काम करता है और उसका काम होता है उन पैसों को ढूंढना, क्योंकि अभी तक उसके बॉस को डिलीवरी के बाद में पैसे मिले नहीं है। उसे भी वो एसयूवी मिल जाती है जो कि खाली होती है। अब वो यहाँ पर अपने आदमियों के फोन की लोकेशंस को ट्रैक करता है तो हर जगह पे ढूंढने के बाद उसका शक उसी कस्बे में जाता है जहाँ पर पार्क रहता है और उसे ऐसा लगता है कि उसके दोनों आदमी जरूर कहीं पर पैसे छिपा करके भाग गए होंगे और जहाँ पर उन्होंने पैसे छिपाए हैं वो जगह इसी कस्बे में है। तो वो इसी कस्बे में एक घर को रेंट पे ले लेता है और एक एक करके हर फैमिली के ऊपर नजर रखने लगता है। यहीं पर जू भी क्वांग के पीछे लगी होती है और वो भी उसका पीछा कर रही होती है। तो वो भी इसी कस्बे में एक रूम ले लेती है और अपने पार्टनर के साथ में कैमरा के थ्रू क्वांग के ऊपर नजर रख रही होती है। दूसरे सीन में यहाँ पर जब पार्क की वाइफ को पता चलता है कि उसके अकाउंट में से सारे पैसे गायब है तो वो पार्क से पूछती है। पार्क यहाँ पर झूठ बोल देता है कि उसने किसी बिजनेस में पैसे इन्वेस्ट किए हैं और वो सारे पैसे वापस कर देगा। इसके बाद यहाँ पर रात में पार्क की बेटी को फोन की रिंग सुनाई दे रही होती है तो वो जा करके देखता है कि जमीन के अंदर से फोन की रिंग की आवाज आ रही है। असल में एक आदमी का फोन उसी के अंदर रह गया होता है। तो पार्क यहाँ पर अपनी बेटी की नजरों से बच करके उस आदमी के कपड़ों में से फोन को निकाल लेता है और दोबारा से मिट्टी वैसे ही ऊपर डाल देता है। इस फोन में उसी की वाइफ के मैसेज आ रहे थे। ये देख करके उसे झटका लगता है और फिर वो उस फोन को ओपन करता है। फोन को ओपन करने पे उसे पता चलता है कि ये जो आदमी जो मरा हुआ है इसके साथ में उसकी वाइफ का अफेयर चल रहा था और इसीलिए उसकी वाइफ उसे मैसेज कर रही है। वो यहाँ पर वही आदमी बन करके उसके मैसेजेस का रिप्लाई देता है और उस फोन को वैसे ही अपने पास में रख लेता है। और ये आदमी वही है जिसको जू भी खोज रही है क्योंकि ये अंडरकवर एजेंट है। दूसरी तरफ यहाँ पर जू के सीनियर उसके ऊपर नाराज हो रहे होते हैं क्योंकि दो साल तक काम करने के बाद भी अभी भी उसे कोई भी ठोस सबूत मिला नहीं है और उसके सीनियर इस जांच को बंद करने की बात कर रहे होते हैं। लेकिन जू की फ्रेंड यहाँ पर सबको मना लेती है। आगे क्वांग यहाँ पर हर घर पे नजर रख रहा होता है जहाँ पर वो ये देखता है कि पार्क अपने बच्चे के साथ में बॉल खेल रहा है कि तभी अचानक से पार्क का बेटा बेहोश हो जाता है क्योंकि उसे हार्ट की प्रॉब्लम है और वो बहुत ज्यादा दौड़ भाग कर नहीं सकता। तो क्वांग यहाँ पर उसके बेटे को बचा करके हॉस्पिटल लेकर के जाता है और इस सब के बाद से पार्क और भी ज्यादा परेशान हो जाता है। अब वो यहाँ पर ऑनलाइन लैपटॉप पे चेक करता है कि किस तरीके से मनी लॉन्ड्रिंग करी जाती है। ऐसे करते करते उसे एक वेबसाइट मिलती है जहाँ पर वो एक आदमी से चैट करता है। वो आदमी उसे एक लोकेशन पे आने के लिए बोलता है तो पार्क यहाँ पर थोड़े से पैसे लेकर के उसी लोकेशन पे पहुंच जाता है। पर ये आदमी बॉस के लिए काम करता था और उसे पता चल जाता है कि उसके पास जो भी पैसे हैं वो बॉस के ही हैं, क्योंकि एक आम आदमी के पास में इतने सारे पैसे आ नहीं सकते। पार्क यहाँ पर टोटल अमाउंट में से थोड़े से ही पैसे लेकर के गया होता है, लेकिन वो भी ज्यादा होते हैं। पर जब यहाँ पर पार्क को चीजें सही नहीं लगती है तो वो तुरंत ही वहाँ से भागने लगता है। उस आदमी के लोग उसका पीछा करते हैं, लेकिन फिर भी जैसे तैसे करके पार्क पिटता पिटाता वहां से भाग जाता है। और उसी सीन में हम देखते हैं क्वांग को, जैसे कि पार्क के पड़ोसी पे शक होता है। पार्क का पड़ोसी एक आदमी होता है जो कि अपने घर में मैरिजुआना उगाता है। तो क्वांग अपने आदमियों के साथ में उस ड्रग बनाने वाले आदमी को बहुत बुरी तरह से टॉर्चर करता है और इतना ज्यादा टॉर्चर करने की वजह से उस आदमी की वहीं पर ही डेथ हो जाती है और उनके घर से उन्हें पैसे भी नहीं मिलते हैं। पर यहाँ पर क्वांग ने पार्क को रात में जाते हुए देख लिया था, तो अब उसे पार्क के ऊपर भी शक हो जाता है। यहाँ पर वो उस ड्रग वाले आदमी को तो जंगल में ही दबा देता है और इसके बाद वो पार्क के बारे में पता करता है। नेक्स्ट मॉर्निंग यहाँ पर पार्क के पड़ोस में पुलिस आई होती है और ये सब कुछ देख करके पार्क को क्वांग पर ही शक होता है, क्योंकि रात में उसने क्वांग को जंगल में देखा था किसी को लेकर के जाते हुए। ये बात वो जाकर के एक अननोन पर्सन की तरह एक फोन बूथ से पुलिस को बता देता है, जिसके बाद यहाँ पर कुछ कॉप्स जाते हैं क्वांग के घर पे तलाशी लेने के लिए, लेकिन वहां पर उन्हें कुछ भी मिलता नहीं है। लेकिन यहाँ पर क्वांग को पता चल जाता है कि रात में जो आदमी लॉन्ड्रिंग कराने के लिए गया था वो पार्क ही है और उसे पता चल जाता है कि सारे पैसे पार्क के पास हैं और अब वो पार्क को पकड़ता है और उसे बहुत बुरी तरह से पीटता है। वो यहाँ पर पार्क को भी जमीन में दबा करके मारने वाला था कि तभी वो ये डिसाइड करता है कि वो पार्क का यूज करेगा एज अ डिलीवरी एजेंट, क्योंकि पार्क का रिकॉर्ड बिल्कुल क्लियर है और वो एक मॉडल सिटीजन है। वो पार्क को छोड़ देता है। वो कहता है कि पैसे उसी के गैरेज में ही रखे रहेंगे और साथ में उसे जब भी वो कहेगा डिलीवरी करने जाना होगा।
पार्क के पास कोई भी ऑप्शन नहीं होता है, वरना वो पार्क और उसकी फैमिली को मार देगा। तो पार्क उसकी बातों के लिए मान जाता है। अब यहाँ पर क्वांग का प्लान ये होता है कि वो अपने ही बॉस के अगेंस्ट जाएगा और धंधा खुद से करेगा। लेकिन क्वांग के आदमियों में से एक आदमी जाकर के सारी बातें बॉस को बता देता है और अब बॉस को यहाँ पर क्वांग को मरवाने का मन करता है। और इसी के साथ यहाँ पर पुलिस भी काफी सारे अलग अलग जगह के ड्रग वाले एरिया पे छापे मार रही होती है। तो कुछ वक्त के लिए उसके बॉस का बिजनेस भी बंद हो जाता है, लेकिन क्वांग इसके बाद भी बिजनेस करता रहता है। वो यहाँ पर पार्क को उसकी पहली डिलीवरी के लिए भेजता है, जहाँ पर पार्क चला भी जाता है और जैसे तैसे डिलीवरी करके वापस आ जाता है और सारे पैसे दोबारा से गैरेज में ही रख दिए जाते हैं। लेकिन उसी मॉर्निंग में यहाँ पर उसकी बेटी और उसकी माँ के बीच में फाइट हो गई थी, तो उसकी बेटी उसके घर से भाग जाती है और अब यहाँ पर पार्क को अपनी बेटी को ढूंढना है। रात में उसकी बेटी घर वापस आ जाती है, पर वो अपने फैमिली मेंबर में से किसी को बताती नहीं है और छिपने के लिए गैरेज में जाती है। गैरेज में जाती है तो वो बहुत सारे पैसे देख लेती है, तो वो अपने बीएफ को बुलाती है, ढेर सारे पैसे लेती है और वहां से निकल जाती है। जब ये बातें पार्क को पता चलती है तो वो अपनी बेटी को ढूंढने के लिए जाता है। यहाँ पर क्वांग को भी पता चल जाता है कि पार्क आधी रात में बाहर जा रहा है, तो वो उसे पूछने के लिए जाता है। जब यहाँ पर क्वांग को पता चलता है कि उसकी बेटी उसके पैसे लेकर के भागी है तो उसे बहुत गुस्सा आता है। पहले तो पार्क को बुरी तरह से पीटता है और इसके बाद उसकी बेटी को ढूंढने में उसकी हेल्प करता है। उसकी बेटी एक होटल में होती है जहाँ से पार्क अपनी बेटी और पैसे दोनों को लेकर के वापस आ जाता है। लेकिन इसी बीच पार्क की वाइफ यहाँ पर गैरेज में बहुत सारे पैसे देख लेती है और वो इसके बारे में पार्क से भी पूछती है। पार्क उस वक्त उसकी बातों को टाल देता है, लेकिन नेक्स्ट मॉर्निंग उसे दोबारा से नेक्स्ट डिलीवरी के लिए जाना होता है, जहाँ पर उसकी वाइफ उसका पीछा करने लगती है। अब इस बार पार्क जहाँ पर डिलीवरी करने के लिए जाता है वहाँ पर डिलीवरी के टाइम पर ही पुलिस छापे मार देती है और इसलिए पार्क को वहाँ से भागना पड़ता है। पर ऐसा करते करते भी पार्क पकड़ा जाता है, लेकिन क्योंकि उसका रिकॉर्ड क्लीन है तो पुलिस उसे छोड़ देती है और अब उसकी वाइफ उससे मिलती है और फाइनली पार्क उसे सब कुछ बता देता है। पर यहाँ पर वो लाश वाली बात को छिपा लेता है कि उसे एसयूवी में लाश भी मिली थी। वो अपनी वाइफ को ऐसे बताता है कि पूरी एसयूवी खाली थी, सिर्फ पैसे पड़े थे। उसकी वाइफ उसे काम करने से मना करती है, पर पार्क समझाता है कि अगर ऐसा नहीं करेगा तो उसकी फैमिली डेंजर में आ जाएगी और यही सब लेकर के उन दोनों की फाइट हो जाती है और दोनों अलग अलग ही अपने घर के लिए निकल जाते हैं। और अब इसी टाइम में हम क्वांग को देखते हैं। क्वांग को यहाँ पर उसके बॉस से भी बड़े मतलब बिग बॉस ने पकड़ लिया होता है और वो क्वांग को मारने जा रहा होता है कि तभी यहाँ पर उसके बिग बॉस को सुपीरियर विंग का कॉल आता है। सुपीरियर रिंग उसे बोलते हैं कि उन्हें क्वांग को छोड़ना होगा और वो क्वांग को अपने लिए यूज करे। क्वांग भी बिग बॉस के अंदर काम करने के लिए मान जाता है और अब से उसे बिग बॉस की प्रोटेक्शन में मिल जाती है। पर इस सबसे बॉस बहुत नाराज हो जाता है। उसका प्लान तो यही होता है कि बिग बॉस क्वांग को मार देंगे, पर अब इस सब के बदले में क्वांग को यहाँ पर अपने सारे पैसे सुपीरियर रिंग को देने होंगे और इस बात के लिए क्वांग मान भी जाता है। और इसी के साथ सीन शिफ्ट होता है पार्क के डैड की तरफ। पार्क के एक डैड भी थे जो कि चोर होते हैं और इसीलिए पार्क उनसे कोई भी रिश्ता नहीं रखता है और उसकी वाइफ को भी नहीं पता है कि पार्क के कोई डैड भी है। उसने तो ये बताया था कि उसकी डैड की डेथ हो गई है। यहाँ पर पार्क के डैड एक बार फिर से बुढ़ापे में भी किसी ना किसी को ठग ही रहे होते हैं कि तभी वहां पर पुलिस उन्हें पकड़ लेती है। यहाँ पर पकड़ने वाली जू होती है। जू से ये बोलती है कि उसकी फैमिली खतरे में है और उसे जाकर के अपनी फैमिली के पास में रहना होगा, मतलब पार्क के पास में रहना होगा और पता लगाना होगा कि वो किस तरीके से क्वांग से कनेक्टेड है।
यहाँ पर जू पूरे टाइम कैमरा से और पीछा करते हुए सब कुछ देख रही होती है, तो उसे ये तो पता होता है कि क्वांग और पार्क दोनों साथ में ही रह रहे हैं, तो दोनों किसी तरह से कनेक्टेड है और क्वांग यहाँ पर डरा धमका के पार्क को यूज कर रहा है। और दूसरी तरफ हम पार्क को देखते हैं जो कि अपने आप को धोखा देने वाले आदमी को बुरी तरह से पीट करके अपने बॉस के सामने फेंक करके चला जाता है। और अब यहाँ पर हम पार्क के डैड को देखते हैं जो कि जबरदस्ती उसी घर में आ गया होता है। पार्क यहाँ पर अपने डैड को निकालने की कोशिश भी करता है पर वो जाते नहीं है और ये बोलते हैं कि वो एक वीक यही रहेंगे। और अब जब यहाँ पर घर से सारे लोग निकल जाते हैं तो पूरे घर की तलाशी लेते हैं पर उन्हें कुछ भी मिलता नहीं है। पर जब वो यहाँ पर बैकयार्ड में जाते हैं तो उन्हें लाश मिल जाती है, क्योंकि पार्क ने बहुत ही थोड़ी सी मिट्टी डाल करके लाश को दबाया होता है, इतनी थोड़ी कि कुत्ता ऐसी ही खोद करके लाश को निकाल देता है। ये देख करके वो पार्क को कॉल करता है और उसे बहुत झाड़ते हैं। इसके बाद वो पार्क को बुलाते हैं और उसे बहुत डांटते हैं। अब पार्क यहाँ पर उसे सारी बातें बता देता है, पर जब ये सारी बातें उन्हें जू को बतानी होती है तो पार्क के डैड यहाँ पर लाश वाली बात को छिपा लेते हैं और बातों को घुमा घुमा करके बताते हैं ताकि कैसे भी उनका बेटा गलत ना लगे और ऐसे लगे कि क्वांग यहाँ पर उनके बेटे को जबरदस्ती डरा धमका करके यूज कर रहा है और पुलिस को उसके बेटे की हेल्प करनी चाहिए। अब नेक्स्ट सीन में यहाँ पर क्वांग को सुपीरियर रिंग को पैसे भेजने होते हैं तो ये काम पार्क को ही करना होता है। यहाँ पर क्वांग पार्क को एक एड्रेस देता है और वहाँ पर सारे पैसे ले जा करके उसे देने ऐसा बोलता है। लेकिन अब यहाँ पर पुलिस भी पार्क के पीछे लगी होती है और पार्क के पीछे पीछे क्वांग की कार भी आ रही होती है। यहाँ पर पार्क अपनी कार से एक पार्किंग में जाता है जहाँ पर उसकी वाइफ एक दूसरी कार में उसका वेट कर रही होती है। अब इस दूसरी कार में दोनों बैठ जाते हैं और होटल की तरफ को निकल जाते हैं। असल में उसकी वाइफ ने पीछे से जाकर के क्वांग से डील करी होती है। उसके बेटे के ऑपरेशन के लिए पैसे चाहिए और सारे पैसे तो पार्क ने डुबा दिए। तो यहाँ पर पार्क की वाइफ जाकर के क्वांग से बात करती है और ये कहती है कि इस डिलीवरी के बदले में उन्हें पैसे चाहिए और क्वांग इसके लिए मान जाता है। तो अब पार्क और पार्क की वाइफ होटल में जाते हैं और एक रूम में जाकर के बैठ जाते हैं और उनकी कार पार्किंग में खड़ी होती है और प्लान यही होता है कि जिसे भी पैसे चाहिए वो जाकर के पार्किंग से पैसे निकाल लेगा। पर तभी यहाँ पर पार्क को क्यांग का कॉल आता है। क्यांग यहाँ पर क्वांग के बॉस का ब्रदर इन लॉ होता है जिसे कैसे भी करके सुपीरियर रिंग के थ्रू क्वांग को मरवाना होता है। तो वो यहाँ पर पार्क को ऑफर करता है कि अगर पार्क उसे सारे पैसे दे दे तो वो पार्क को इस पूरे झमेले से बाहर निकाल लेगा और उसकी पूरी फैमिली सुरक्षित रहेगी। पार्क को ये ऑफर पसंद आता है तो पार्क का ये प्लान होता है कि वो सारे पैसे ले जा करके क्यांग को दे देगा और पार्क की वाइफ का ये प्लान होता है कि क्वांग ने जैसा कहा है वैसा ही होगा ताकि उसके बेटे के ऑपरेशन के लिए पैसे मिल जाए। और अब यहाँ पर क्यांग आता है पार्क के रूम में और फिर ये सभी लोग पार्किंग की तरफ को जा रहे होते हैं कि तभी वहाँ पर एक कॉप आ जाता है और उनके बीच में फाइट शुरू हो जाती है। पार्क और पार्क की वाइफ यहाँ से भाग जाते हैं और अब क्यांग और उसके आदमी उनका पीछा करते हैं। इस पीछा पीछे के चक्कर में एक बहुत बड़ी ट्रक पलट जाती है और बहुत बड़ा रोड का एक्सीडेंट हो जाता है। इस सब में क्यांग काफी ज्यादा घायल हो जाता है और एक जगह पर ही पड़ा होता है कि तभी वहाँ पर जू आती है जो कि इनका पीछा कर रही होती है। अब जू यहाँ पर चाहे तो क्यांग को अरेस्ट कर सकती है, पर क्यांग यहाँ पर ये बोलता है कि उसी के डिपार्टमेंट में कोई एक है जो कि उनका इन्फॉर्मर है और अगर यहाँ पर वो कैंग को छोड़ देगी तो वो उसे इन्फॉर्मर का नाम बता देगा। जो इसके लिए मान जाती है और उसे जाने देती है। और अब सीन शिफ्ट होता है पार्क की तरफ। जब यहाँ पर पार्क अपनी कार में रखे हुए पैसे वाले बैग को चेक करता है तब उसके अंदर पैसे होते ही नहीं है। असल में सारे पैसे क्वांग के पास में ही होते हैं। उसने बस पार्क और पार्क की वाइफ को डिस्ट्रैक्शन के तरीके से यूज किया होता है। सारे पैसे क्वांग ही सुपीरियर रिंग के पास लेकर के जाता है और अपने बिग बॉस को दे देता है। और अब क्योंकि यहाँ पर क्वांग ने सारे पैसे पहुंचा दिए तो बिग बॉस यहाँ पर बॉस और क्यांग दोनों को ही पकड़ लेता है और वो उन दोनों के सामने डील रखता है कि जो भी एक दूसरे को मार देगा तो बच्चा वाला उसके लिए काम करेगा। क्यांग यहाँ पर जीत जाता है और वो अपने ही बॉस को मार देता है। और अब क्यांग को यहाँ पर बिग बॉस बोलते हैं कि वो जा करके क्वांग को मार दे। बिग बॉस यहाँ पर क्वांग को इसलिए मरवाना चाहता है क्योंकि क्वांग काफी ज्यादा दिमाग लगाता है और ऐसा हो सकता है कि जैसे वो अपने बॉस के अगेंस्ट गया है वैसे ही वो फ्यूचर में उसके अगेंस्ट भी चला जाए। क्यांग उसकी बात को समझ जाता है और वो क्वांग को मारने के लिए निकल जाता है। उसको यहाँ पर पार्क को मारने के लिए भी बोला गया था ताकि कोई भी लूप होल ना रहे। और अब क्यांग यहाँ से सीधे जाता है पार्क के पास में। उसे नहीं पता कि क्वांग कहाँ पर है तो पार्क से ये बोलता है कि अगर वो क्वांग के पास में उसे पहुंचा देगा तो वो क्वांग को मार देगा। इसके बाद पार्क भी फ्री हो जाएगा और पार्क उसकी बात को मान लेता है। वो उसे ले जाता है क्वांग के पास में, जहाँ पर क्वांग तो नहीं होता लेकिन क्वांग के दूसरे आदमी होते हैं और वो लोग मिल करके क्यांग को ही मार देते हैं क्योंकि ये पार्क का प्लान होता है कि वो क्यांग को मरवा देगा और इस सबसे निकल जाएगा। और अब वो जाता है क्वांग से मिलने के लिए, जहाँ पर क्वांग उसे बोलता है कि उसे बचने का रास्ता खुद ही निकालना होगा। और इसी के साथ हम ये देखते हैं कि जू यहाँ पर जिस पुलिस स्टेशन में काम करती है वहाँ पर उनके भी सुपीरियर आ चुके होते हैं और उनके ड्रग वाले सारे एविडेंस को ले रहे होते हैं और ये पूरा केस खुद से ही संभाल रहे होते हैं। और इस पूरी टीम का जो हेड होता है वो बिग बॉस ही होता है। मतलब उसकी दो लाइफ है, एक तरफ एक बहुत अच्छा कॉप है और दूसरी तरफ वो खुद ही ड्रग लॉर्ड भी है। अब वो अपने आप से ही अपने आप का ही केस सॉल्व करेगा। और यहाँ पर जू को पहले ही क्यांग ने ऑडियो रिकॉर्डिंग भेज दी थी जिसके थ्रू से पता चलता है कि उसी की फ्रेंड ने उसकी फ्रेंड को मरवा दिया है। मतलब उस अंडरकवर एजेंट को मरवाने में उसकी फ्रेंड का ही हाथ है और वही इन्फॉर्मर है। ये सारी बातें जू अपने पार्टनर को भी बता देती है और अब उसके पार्टनर से मिलने के लिए जू की फ्रेंड आती है। वो यहाँ पर आकर के उसके पार्टनर को ऑन द स्पॉट शूट करके मार देती है और वहां से निकल जाती है क्योंकि उसे जू की बातों से शक हो गया होता है कि जू को सारा सच पता चल गया है। पर जू के पार्टनर ने पूरे टाइम फोन की रिकॉर्डिंग को ऑन रखा था तो यहाँ पर जू की फ्रेंड की सारी बातें सेव हो गई थी और ये रिकॉर्डिंग मिल जाती है जू को जब वो यहाँ पर अपने पार्टनर की लाश को देखती है उसके बाद में। और अब इसके बाद जू सीधे जाती है और गुस्से में जाकर के अपनी फ्रेंड को पूरे पुलिस स्टेशन में सबके सामने ऑन द स्पॉट शूट करके मार देती है। जू को यहाँ पर अरेस्ट कर लिया जाता है पर बाद में सबको ये भी पता चल जाएगा कि यहाँ पर जू की फ्रेंड एक इन्फॉर्मर है क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे सबूत उसने ऑलरेडी अपने बाकी के टीममेट्स को दे दिए होते हैं, ताकि वो लोग केस में बाद में ऐसा प्रूव कर दे कि उसने जो भी शूट आउट किया वो सही था। और यहाँ पर आने से पहले उसे पार्क पर भी शक हो गया होता है, तो वो यहाँ पर अपनी पूरी टीम के साथ में पार्क के घर में खुदाई करने के लिए जाती है, पर वहाँ पर उन्हें कोई भी लाश और कोई भी पैसे मिलते नहीं है, क्योंकि पार्क के पिता को जब पता चला था कि उनके बेटे ने किस तरीके से अपने ही बैकयार्ड में दो लाशों को दबा दिया है, तो उन्होंने मौका पकड़ के दोनों लाशों को वहां से हटा दिया था और अपने बगल वाले मतलब उस ड्रग वाले घर में उस दोनों लाशों को छिपा दिया था। और इस वक्त वो दोनों लाशें पार्क के पड़ोसी के गार्डन में दबी हुई हैं। ये सारी बातें पार्क को भी पता चल जाती है बाद में, और क्योंकि उसे ये भी पता चल जाता है कि दोनों में से एक आदमी एक अंडरकवर एजेंट था जिसे कि जू ढूंढ रही है, तो वो जू को उसी एजेंट के फोन से एक फोटो क्लिक करके भेज देता है। ये फोटो उसी जगह की होती है जहां पर उस एजेंट की डेड बॉडी दफन है। जब ये फोटो जू को मिलती है तो जाकर के वहां पर खुदाई करती है और उसे फाइनली उस एजेंट की लाश मिल जाती है। इसके साथ ही यहाँ पर पार्क अपनी वाइफ को डिवोर्स देने के लिए भी रेडी हो जाता है, क्योंकि इस पूरी सीरीज में लगातार उसकी वाइफ बार बार डिवोर्स के लिए बोल रही होती है, क्योंकि अब वो पार्क के साथ में रहना नहीं चाहती। और साथ में उनके बेटे का भी ऑपरेशन हो जाता है, पर यह सर्जरी भी फेल जाती है और अब एक और सर्जरी के लिए उन्हें वेट करना पड़ेगा। उनका बेटा अभी भी ठीक नहीं हो पाता। और दूसरी तरफ हम क्वांग को देखते हैं, जहाँ पर क्वांग जाकर के बिग बॉस को ही मार देता है, क्योंकि उसे पता चल गया था कि बिग बॉस ने क्यांग को भेजा था उसे मारने के लिए। और यहाँ पर बिग बॉस का भी एक बॉस है जो कि सुपीरियर रिंग में है। क्वांग को उसको भी मारने का मन होता है, लेकिन बिग बॉस उसे उसके बॉस का नाम बताता नहीं है और फिलहाल क्वांग को यहीं पर ही रुकना पड़ता है। और दूसरी तरफ सीन शिफ्ट होता है पार्क की तरफ, जहाँ पर एक बार फिर से पार्क की लाइफ पहले जैसी बोरिंग ही हो जाती है। उसकी वाइफ अभी भी उसके साथ में नहीं है, वो अभी भी डिवोर्स चाहती है और पार्क अभी भी अपनी लाइफ में उदास है। उसकी जॉब भी पहले जैसी है जिसमें वो काफ़ी ज़्यादा उदास रहता है। और अब वो ऐसे ही अपनी बोरिंग लाइफ में दोबारा से अपने कॉलेज जा रहा होता है कि तभी अचानक से उसे एक कॉल आता है और कॉल पर एक अननोन कॉलर उसे ये बोलता है कि उसकी फैमिली की जान खतरे में है और अगर वो चाहता है कि उसकी फैमिली को कुछ भी ना हो तो फिर वो वही करेगा जो वो आदमी बोलेगा। मतलब कि पार्क फाइनली क्वांग से छूटा तो अब वो किसी और के हाथ में फंस गया है। और इसी के साथ ये सीरीज यहीं पर खत्म होती है। इस सीरीज का नाम था A Model Family. तो अगर आपको हमारी कहानी पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Bye bye.